दोपहर बग्गा की मोहाली में पेशी होनी थी, लेकिन इन सब के बीच में घटनाक्रम तेजी से बदल रहा है। फिलहाल बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, क्या कुछ कह रही है सुनते हैं।
पैरा नंबर 15 उसका ऑपरेटिव पार्ट है। इसके चलते आज जो चीज साफ हुई है, Tajinder पाल सिंह बग्गा जो एक पुराने कार्यकर्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, राष्ट्रीय सचिव हैं राष्ट्रीय युवा मोर्चा के, किस तरीके से बिना प्रोसीजर को फॉलो किए हुए, बिना जनकपुरी लोकल पुलिस थाने को इन्फॉर्म किए हुए, प्रोसीजरल फॉर्मेलिटीज बिना कंप्लीट किए हुए, जिस तरीके से सुबह पांच बजे 40-50 पुलिसकर्मी पंजाब पुलिस के उनके घर पे धमक जाते हैं, हाथापाई करते हैं, उनके बुजुर्ग पिताजी हैं, वो वीडियो लेने की कोशिश करते हैं तो अलग कमरे में ले जाके उनके मुंह पे मुक्का मार के, धक्का मुक्की करके फोन खींच लेते हैं और उसके बाद उनको उठा के फिर लोकल थाने में लेके जाया जाता है। ये बिल्कुल प्रोसीजर के खिलाफ है, जहां तक कि दिल्ली उच्च न्यायालय की निर्णय कहता है, और उसी के चलते एक एबडक्शन केस भी दर्ज किया गया है। इसी के संदर्भ में मैं रिक्वेस्ट करूंगी, हमारे साथ हमारे सीनियर लीडर सिरसा जी हैं और हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता और सीनियर लीडर आरपी सिंह जी हैं। पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगी सिरसा जी से कि आपके सामने इस मुद्दे को रखें प्लीज।
धन्यवाद। आज जिस तरीके से दिल्ली पुलिस ने गैर कानूनी तरीके से Tajinder Bagga को यहां से किडनैप किया, अरविंद केजरीवाल जो कि कुछ दिन पहले ही अपने वीडियो के अंदर एक बात कह रहे हैं कि मुझे पुलिस मिल लेने दो, पुलिस बा एक बार मेरे हाथ में आ जाए तो इन लोगों को, दो चार लोगों को जेल में बंद करूंगा तो इनका दिमाग ठीक हो जाएगा। ये अरविंद केजरीवाल की स्टेटमेंट है। जब उससे पूछा गया कि आपके प्रति ये जो आप बोल रहे हैं ये झूठ है और ऐसे ट्वीट किए गए हैं, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मेरे को पुलिस मिल लेने दो। मैं आपको यह भी याद कराना चाहता हूं, अरविंद केजरीवाल किस तरीके वेंडेटा रखते हैं, किस तरीके बदलाखोरी में काम करते हैं। जब उनके पास पुलिस नहीं थी तो उन्होंने अपने एमएलए से अपने ही चीफ सेक्रेटरी को अपने ही घर बुलाकर पिटवाया। जो आदमी अपने चीफ सेक्रेटरी को अपने घर बुलाकर एक पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री जो अपने आप को बताता है पिटवा सकता है, आप उससे कल्पना करें कि पुलिस का इस्तेमाल और दुरुपयोग को किस कदम कदर कर रहा होगा। आज जब Tajinder Bagga को पुलिस अरेस्ट करने गई, वो अनलॉफुल था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था। जैसे अभी मेरे से पहले भी बताया गया कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट और लेटेस्ट जजमेंट 2022 की है, जिसमें बाकायदा जज साहब ने ये क्लियर कहा कि Delhi High Court reiterates other states police cannot arrest Delhi people without info to Delhi police. और ये डबल बेंच ने पिछले दिनों में ही ये 2022 को 26 जनवरी 2022 कि 25 जनवरी का केस था जिसमें जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल जी और अनूप जयराम जी, जिसके अंदर उन्होंने स्टेटमेंट जजमेंट में कहा। आज अरविंद केजरीवाल ऐसा क्यों कर रहा है? अरविंद केजरीवाल जो उसके खिलाफ लोग बोल रहे हैं, जो सच्चाई खोल रहे हैं, जो उसके बेनकाब कर रहे हैं उनके झूठों को, उनका मुँह बंद करना चाहता है, उनको डराना धमकाना। वो चाहता है कि बीजेपी का कार्यकर्ता सच ना बोले, उसकी सच्चाई लोगों के सामने ना आए, इसके लिए वो पंजाब पुलिस का दुरुपयोग कर रहा है। हमें हैरानगी इस बात की है, मुख्यमंत्री भगवंत मान है और एक सिख मुख्यमंत्री के होते एक सिख को घर से बेइज्जत करके उसके पिता को पीटा जाता है, उसका मोबाइल छीन करके उनके पिता को उसको कमरे में बंद किया जाता है। Tajinder Bagga को बिना दस्तार नंगे सिर पुलिस उठाकर लेकर जाती है। क्या गुनाह है तजिंदर बग्गे का? आतंकवादी है। अरे 40 बेगुनाह लोग पंजाब के अंदर गैंगस्टरों ने मार दिए, जिसके अंदर अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी तक हैं। पुलिस कुछ ना कर पाई, पुलिस दिल्ली में डेरे लगाए बैठी है। कल ही दो लोग, नौजवान बच्चे नशे से मारे गए, टीके लगाकर उनकी मृत्यु हो गई और नशा तस्कर शरेआम घूम रहे हैं और भगवंत मान जी की पुलिस दिल्ली में घूम रही है। पटियाला में जो हुआ आपने देखा किस तरह आपसी स्वाद बिगाड़ा जा रहा है, भाईचारक सांझ तोड़ी जा रही है और पंजाब पुलिस 50-50 लोगों को लेकर जैसे किसी आतंकवादी को अरेस्ट करना हो। क्या है अरविंद केजरीवाल की मानसिकता? मैं अरविंद केजरीवाल को एक बात याद करना चाहता हूँ, ये पीरों फकीरों की धरती है, गुरुओं की धरती है, तुम हमें डरा और धमका नहीं सकते। इस धरती पे सिखों को डराने और धमकाने के लिए जकरिया खान ने कोशिश की, औरंगजेब ने कोशिश की, गोरों ने कोशिश की, गांधी परिवार ने कोशिश की। तुम हमें जेलों में तो बंद कर सकते हो, मुकदमे तो बना सकते हो, लेकिन डराकर मुँह बंद नहीं कर सकते। और इनसे आपसे पहले भी जिन लोगों ने ऐसा करने की कोशिश की, आज उनका हाल हशर देख लीजिए, मुकदमों में जेलों में बंद पड़े हैं। देश का कानून है और देश के कानून में किसी सूरत में किसी को उस कानून को तोड़ने नहीं दिया जाएगा। दिल्ली पुलिस ने किडनैपिंग का मुकदमा दर्ज किया है, क्योंकि आप किसी पुलिस के स्टेट में जाएँगे बिना उस पुलिस के लोकल पुलिस स्टेशन की जानकारी में लोकल पुलिस को साथ ले जाकर जब तक उसको अरेस्ट नहीं करते, it amounts to a kidnapping, illegal detention. आप गैर कानूनी तरीके से Tajinder Bagga को अरेस्ट कर कर ले जाने की आपने जो कोशिश चेष्टा की है, दिल्ली के अंदर मुकदमा दर्ज हुआ है। हरियाणा में जो भी जानकारी मिल रही है मीडिया के माध्यम से, कुरुक्षेत्र में दिल्ली पुलिस के आग्रह के ऊपर की किडनैपिंग हुई है और ये सारी किडनैपिंग करने के बाद तीन पुलिस वाले जाते हैं बताने के लिए कि हमने जी आदमी किडनैप कर लिया है। क्या बात है। आप अरविंद केजरीवाल की दलेरी देखो। अरविंद केजरीवाल तुम जितनी मर्जी कोशिश कर लो, पंजाब देश के लोग आज देख रहे हैं किस कदर तुम बदलाखोरी के ऊपर उतर आए हो। अभी तो तुम्हें एक स्टेट की सत्ता मिली है। आप सोच के कल्पना करके देखिए कि आदमी कितना खतरनाक है। 1980 के दशक वाले रास्ते पर सिखों को ला रहा है, पंजाब को उसी रास्ते पर ले जा रहा है। मैं आज पंजाब के लोगों को यह बात याद करना चाहता हूं, मैं बार बार कहता रहा, अरविंद केजरीवाल एक ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह आया है। पहले सपने दिखाएगा, फिर तुम्हें लूटेगा, कूटेगा, मारेगा, ये सिखों को बदनाम करेगा, ये आतंकवादी बताएगा, उनको जेलों में बंद करेगा, और वही काम अरविंद केजरीवाल ने शुरू कर दिया है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी सच के साथ खड़ी है। तजिंदर बग्गे ने कोई गुनाह नहीं किया, उसने अरविंद केजरीवाल के झूठों को बेनकाब किया है और झूठ को एक हजार बार बेनकाब करेंगे। हम सब तजिंदर बग्गा के साथ खड़े हैं, उसके परिवार के साथ खड़े हैं। भारतीय जनता पार्टी किसी भी सूरत में अपने कार्यकर्ता के साथ ऐसी बेइंसाफी देश में किसी भी नागरिक के साथ नहीं होने देगी, और वो तो हमारी पार्टी का आदमी है। मैं बड़े सख्त शब्दों में इसकी निंदा करता हूं और पुलिस को चेतावनी देता हूं। याद कीजिए 1980 के दशक के सब पुलिस वालों पर मुकदमे बने जिन्होंने इस तरह से जातियां की। आप अगर जाति करेंगे तो कानून आपके ऊपर भी काम करेगा, कानून सब पे लागू होता है, पुलिस कानून के दायरे से बाहर जाकर काम नहीं कर सकती। अरविंद केजरीवाल का चेहरा बेनकाब हो रहा है और होगा, और ये घिनौना चेहरा आज उसका आपके सामने आया। किस तरह आज सिख स्टेट के मुख्यमंत्री एक सिख को उसकी बिना दस्तार के नंगे सिर बेइज्जत करते, जलील करते ले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ सच बोल रहा है। सच बोलने की यह सजा मिल रही है बग्गा को, क्योंकि लूट कसूट जो अरविंद केजरीवाल कर रहा है उस लूट कसूट को एक्सपोज करते आए हैं, करते रहेंगे। इसलिए मैं आप लोगों को यह जानकारी देना चाहता हूं, किसी भी सूरत के अंदर पंजाब पुलिस ने जो इलीगल काम किया है वो नहीं बर्दाश्त किया जाएगा, उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी और कानूनी कार्रवाई के शिकंजे में जो भी गलत करेगा वो शिकंजे में पकड़ा जाएगा, बचकर नहीं जा पाएगा। धन्यवाद।